हेलो एवरीवन, फाइनली आयोग ने इन्फॉर्मेशन दे दी होगी और मुझसे पहले आप लोगों को इन्फॉर्मेशन ये मिल गया होगा कि एग्ज़ाम अब नहीं होगा। यहाँ पे क्लियर लिख दिया गया है, ऑफिशियल है, अनऑफिशियल अब नहीं है कि अब ये एग्ज़ाम अप्रैल महीने के अंदर होगा। तो मैंने बताया था आपको पहले भी होना है, लेकिन जब तक ऑफिशियल नहीं आता है तो, तो एक डर लगना जायज़ भी है, इसमें गलती नहीं होती। पर जहाँ तक कोशिश यही की जाती है कि जो भी सटीक इन्फॉर्मेशन आए वही आगे फॉरवर्ड किया जाए। कभी-कभी गलत हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, बट तब भी कोशिश यही की जाती है कि जो सही इन्फॉर्मेशन हो वो आपको दिया जाए। तो यही था, अब तो ऑफिशियल आ गया है, एग्ज़ाम आपका अप्रैल में होगा। तो इससे रिलेटेड जो अब इस बीच में क्या करें, कैसे प्लान हम लोग, कैसे आगे पढ़ाई को करें, इन सब पे कल आराम से बात करेंगे। आज तक मैं रिलैक्स में हूँ, आराम में, तबीयत में काफ़ी सुधार है पहले से। तो हम लोग कल बात करेंगे अच्छे से, जो आगे 68 के लिए कर रहे हैं उनके लिए भी, और जो अभी 67 या CDPO का एग्ज़ाम देंगे उनके लिए भी, तो दोनों के लिए बात किया जाएगा। कल मैं उस पर वीडियो डालूंगा। अभी तक, अभी तो आप रिलैक्स कर सकते हो क्योंकि एग्ज़ाम, एग्ज़ाम का डेट आगे बढ़ गया है, ठीक है। तो अब से आप, तो आप जो भी तैयारी करना है उसके अकॉर्डिंग स्ट्रैटेजी आप आगे से कर सकते हो।